गुड मॉर्निंग क्लास, आज हम बनाएंगे कुछ नया और कुछ यूनिक। ठीक है, ब्लाउज़ की जैसे ही हमें कटिंग मतलब निशान लगाना है, जैसे हम ब्लाउज में निशान लगाते हैं हमेशा वैसे ही। तो ये वाला आगे वाला एक इंच बड़ा रहेगा और पीछे वाला एक इंच छोटा, क्योंकि हमें उसमें डॉट लगाना होता है। ये तो हमने आपको कई बारी बताई हुई है। अब देखिए इस तरीके से फोल्ड करना है, जैसे हर वीडियो में फोल्ड करते हैं। इससे हमारा चारों पार्ट एक साथ निकल जाता है इसके लिए। अब देखिए यहाँ से हमें कंधा हमें छः इंच रखा हमने ये, और ये वाला हमने ढाई इंच ही रखा है। ठीक है, अब यहाँ से हम सात इंच भी लगा सकते हैं, छः इंच भी लगा सकते हैं, जितना आप आगे का डीप करना चाहें वैसे। ठीक है, यहाँ से हम इस तरीके से कर लेंगे। यहाँ पे आर्म होल के लिए अगर आप पतले हो तो पाँच इंच रखिए, अगर आप मोटे हो, आपकी छत्तीस से ज़्यादा है आपके सीने की, तो आप साढ़े पाँच या छः भी रख सकते हो। अब यहाँ पे हम नौ इंच रखते हैं सीने की चौड़ाई, और कमर की चौड़ाई हम आठ इंच रखते हैं। इसके बाद हम इसे जॉइंट करेंगे कुछ इस तरीके से, और इसके बाद यहाँ पे हम निशान लगाएंगे एक इंच एक्स्ट्रा, क्योंकि जितना हमारी फिटिंग होती है उससे हमें एक इंच अगर हम इस साइड से ले रहे हैं तो दोनों साइड एक एक इंच वो ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और ये सारी चीज़ें तो मैंने आपको कई सारी वीडियो में बताई हुई है कि आपको कैसे निशान लगाना है। तो अब आता है प्रोसेस पीछे का। ये एक इंच ही लगेगा क्योंकि हमें पीछे की साइड में नहीं गिराना है। ठीक है, पीछे की साइड में हमें गला नहीं गिराना है, सिर्फ हमें आ, कटिंग ही बस करना है ये एक इंच, ताकि हमारी गर्दन पे अच्छे से बैठ जाए। उसके बाद हर वीडियो के तरीके जैसे हमने कटिंग करने के लिए बताया है वैसे ही कटिंग करना है। इसके बाद पहले एक इंच कटिंग करेंगे, फिर कंधे को कटिंग करेंगे। ऐसे ही आपको कपड़े पे भी कटिंग करना है। ठीक है, कुछ भी अलग से नहीं है, सब आपको जैसे हमने बताया है वैसे ही आपको कटिंग करनी है। फिर इसको हम बस साइड में रख लेंगे, फिर इसको फिर से फोल्ड करेंगे। फिर से फोल्ड करने के बाद यहाँ पे जो हमारा आगे का गला है इसे हमें डीप कटिंग करनी है। तो यहाँ पे ये हम कटिंग करेंगे। अगर आप दोनों एक साथ कटिंग करते हो तो वहाँ आपका गड़बड़ हो जाएगा और आप अपना नेक पीछे का नहीं बना पाएंगे अच्छे से। तो इसके बाद ये आगे की हम कटिंग कर लेते हैं। ये हो गई आगे की कटिंग। इसके बाद हम आपको डॉट लगाना बताते हैं कि डॉट कैसे लगाया जाता है। इसको हम साइड में रखेंगे एक बराबर। अब हम बताते हैं कि डॉट हम एक साथ ही कैसे लगाते हैं, वो भी अच्छे से। यहाँ पे दो इंच है तो दो इंच पे हमें यहाँ से इस तरीके से निशान लगा लेना है। इसके बाद हम पूरा निशान डेढ़ इंच पे लगाएंगे, क्योंकि हमारी फिटिंग अगर बत्तीस है तो आप डेढ़ इंच ही लगाइए। अगर आपकी मोटाई ज़्यादा है, आप मोटे लेडीज़ के लिए अगर ब्लाउज बना रहे हो तो आप दो दो इंच का बनाएं। अगर आप पतले लोगों के लिए बना रहे हो तो आप डेढ़ इंच ही लगाएं इसमें। सेम प्रोसेस इसमें भी ऐसे ही किया जाता है, ऐसा नहीं है कि उसमें दूसरे टाइप में और इसमें दूसरे टाइप में करना है। अगर आप हल्का फुल्का इधर उधर होता है, लेकिन आप अगर चौक से लगाते हो तो कपड़े को दूसरे साइड में पलट देते हो, वहाँ पे हाथों से टप करते हो तो उसमें का निशान दूसरे में छप जाता है, तो ये प्रोसेस नहीं करना पड़ता है। तो ये चीज़ आपको सेम करनी है। इसके बाद हमें सिलाई कैसे बनानी है ये देखते हैं। सिलाई आपको इतनी बनानी है, हाफ हाफ इंच कपड़े आपको लेने हैं, एक इंच आपका दब जाएगा, एक इंच यहाँ पे दबता है, इसीलिए हमने आपको कहा कि एक इंच आगे का एक्स्ट्रा रहेगा पीछे के हिसाब से, क्योंकि पीछे की सिलाई भी एक ही डॉट होती है और ये वाली डॉट पीछे की साइड नहीं होती है इसके लिए। और ये डॉट हम इसलिए बनाते हैं ताकि हमारी फिटिंग बहुत ही बढ़िया से बैठ जाए। अगर आपका सीना छोटा है तो भी ये बहुत अच्छे से बैठ जाएगा। अगर आपका सीना बड़ा है तो आप दो दो इंच करके निशान लगाते हो तो भी वो बैठ जाएगा। तो इस तरीके से पूरी निशान को सिल के रख लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आपके पास सारी वीडियो पहले पहुंच जाएगी और आप फर्स्ट दिन से देख सकोगे कि सिलाई कैसे सीखा जा रहा है। सिलाई कोर्स कंप्लीट करने के लिए सर्च करें सिलाई सीखने का आसान तरीका पहला दिन, वहाँ से अगर आप वीडियो देखती हो, मान लीजिए दस ग्यारह बारह देख रहे हो, तेरह नहीं मिल रहा है, चौदह नहीं मिल रहा है, तो आप हमारे पास कमेंट करें कि कौन सा वीडियो आपको नहीं मिल रहा है, हम आपके पास लिंक भेज देंगे। क्योंकि यूट्यूब चैनल्स पे इतने सारे वीडियो हैं कि आप एक किसी को फॉलो करते हो अगर आप, तो आप खो जाओगे। अगर आप मुझे कमेंट कर देंगे तो मैं आपको लिंक भेज दूँगी। और पूरी कोर्स कंप्लीट कर चुकी है, फर्स्ट सीज़न तो कंप्लीट हो गया है सीरियल वाइज, सेकंड सीज़न का लास्ट चल रहा है, सेकंड सीज़न भी ख़त्म होने वाला है। अगर आप फर्स्ट सीज़न से ही सीखना चाहते हो, मतलब साथ साथ में, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और सीज़न तीन आएगा, सीज़न थ्री अगर आएगा तो हम साथ साथ में सीख सकते हैं। तो ये अब देखिए यहाँ पे हमने एक बारी फोल्ड किया, फिर यहाँ से दो बारी फोल्ड किया, ये हो गया। इसको साइड में रखते हैं, इसमें हम दो पेपर का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे फिर से ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे इस साइड से फोल्ड करना है और फिर एक बारी और फोल्ड करना है, ये हो गया। इसी तरीके से दोनों देखिए इस तरीके से आपको त्रिकोण में बना लेना है। अब यहाँ पे हमें चार इंच पे निशान लगाना है।
यहाँ पे जॉइंट कर लेंगे और यहाँ पे हम तीन इंच लगाएंगे। चार इंच ज़्यादा लग रहा है तो हम तीन इंच लगाते हैं, क्योंकि हमें डबल लेयर बनाना है इसलिए। बहुत ही प्यारा लगेगा अगर आप इस तरीके की ब्लाउज अगर बना लेते हो, खुद बना लेते हो या फिर किसी टेलर से बनवा लेते हो तो बाय गॉड अगर आप कहीं भी शादी पार्टी या कहीं भी आप जा रहे हो किसी फंक्शन में या किसी मंदिर में, तो जितने आपकी लोग देखेंगे, जितना आपको लोग देखेंगे उतना किसी को नहीं कहेंगे वाओ क्या ब्लाउज है, क्या यूनिक डिज़ाइन है, और आपको सब फॉलो करेंगे। ठीक है, तो अगर आप कोई शॉर्ट वीडियो भी बना रहे हो या फिर और किसी जगह आप मतलब बहुत ही पॉपुलर हो तो आप इस तरीके के ब्लाउज को बहुत ही अच्छा लगेगा, आप कैरी कर सकते हो, किसी से भी टेलर से बनवा सकते हो। ये वीडियो दिखा करके भी अगर आप टेलर से बनवाना चाहें तो बनवा सकते हो। मान लीजिए एक दिन में तो सिलाई आने वाली नहीं है और ऐसा तो है नहीं कि आप तुरंत आपको अच्छा लगे तो तुरंत आपको सिलाई सीख करके तुरंत ही आ जाए। तो अगर आप सीखना ही चाहते हो तो साथ-साथ में सीखते रहते हैं। और ये वाला हमारा छः इंच का है, साढ़े छः इंच, सॉरी साढ़े छः इंच, क्योंकि थोड़ा सा हमें सिलाई में भी कपड़ा हमारा जाता है तो उसके लिए थोड़ी सी हमें कपड़े को ज़्यादा लेना होता है। इसके बाद हमें इसी के तरीके से इसको भी कटिंग कर लेना है। कटिंग प्रोसेस फिर से दिखाते हैं हम आपको ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो। ये चार ही रहेगा, ठीक है। चार क्यों रहेगा ये भी हम बताते हैं। ये हो गया कटिंग। कटिंग के बाद इसे साइड में रख लेंगे और यहाँ पे, यहाँ पे इसकी कटिंग कर लेंगे। अभी इस तरीके का ब्लाउज आपने कहीं भी नहीं देखा होगा, ना ही पिक्चर में, ना ही सीरियल्स में, ना ही डिज़ाइनर में, कहीं भी आपने ये वाला ब्लाउज नहीं देखे होंगे। सो ये फर्स्ट है मेरा वीडियो। I think आप लोगों को अच्छा लगे। लेकिन जो आजकल की लड़कियां हैं वो बहुत ही अच्छे से कपड़े कैरी करना जानती हैं और बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत से कपड़े को कैरी करती हैं, किस तरीके से पहना जाता है उन्हें सब पता है। तो इन दोनों को हम जॉइंट कर लेंगे, फटाफट से जॉइंट कर लेते हैं। अगर आपका करने का मन है तो अभी से करना स्टार्ट कर दीजिए, एक दिन में कुछ नहीं होता है। अब कभी भी देखेंगे कि आपको एक दिन में कोई चीज़ नहीं, लेकिन एक दिन ऐसा आता है कि वो हो जाता है और ये होता है कि अरे यार ये तो हो गया। ठीक है, अगर हम करना चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि हर इंसान के पास दो हाथ दो पैर होते हैं और हर इंसान के पास दो हाथ दो पैर ही होते हैं। जो आपसे आगे हैं उनके पास भी दो हाथ पैर हैं और जो आपसे पीछे हैं उनके पास भी दो हाथ पैर हैं। बस आप सोच और आपकी समझ आप अपने समय का कैसे इस्तेमाल करते हो बस ये आप जानते हो और कोई नहीं। जो आपसे आगे हैं उन्होंने अपने समय का, अपनी हुनर का इस्तेमाल किया है और जो आपसे पीछे हैं उन्होंने अपना समय गंवाया हुआ है और उन्हें खुद नहीं पता कि उन्हें क्या करना है। तो किसी चीज़ को स्टार्ट करने के लिए आप पूरा मन बना लीजिए और अगर आप किसी चीज़ को समय देते हो तो वो आपको कामयाबी ज़रूर देगा, ठीक है। तो एक दिन में नहीं होता है। मुझे भी इतने सब्सक्राइबर लाने में तीन से चार साल लग गए हैं। तो ज़रूरत नहीं है कि सब खान सर ही हो जाए कि तुरंत फेमस हो जाए। तो हिम्मत नहीं हारना है, मुझे हिम्मत नहीं हारना है, बाकी जो भी आप लोग समझें। धीरे धीरे करके ही कछुए की तरह ही चलेंगे, लेकिन हम चलते रहेंगे। आप लोगों का सपोर्ट, प्यार हमेशा हमारे साथ है। अब देखिए यहाँ पे पहले तो हमने सिलाई करके दिखाई कि आपको कैसे सिलना है, लेकिन आगे की साइड में हम हल्के हल्के से चुन्नट बनाएंगे, इसीलिए हमने एक इंच ही कटिंग की हुई है। देखिए यहाँ पे बहुत ही हल्के सी, बहुत ही प्यारी लगती है अगर आप चुन्नट बना देते हो तो। यहाँ पे ये हो गया। फिर एक तीन चुन्नट हमें बनाना है आगे की साइड में, ये हो गया, यहाँ से ये हो गया, ठीक है। तो अब इसे कंप्लीट करेंगे और पीछे की साइड में हमें चुन्नट नहीं बनाना है। पीछे की साइड में जितना हमने यहाँ पे चुन्नट बनाया है, जितने इंच पे बनाया है उतने इंच पे ही आपको उस साइड भी बनाना है। ऐसा ना बनाए कि एक ठो ईर घाट रहे, एक ठो बीर घाट रहे, <laughs> ऐसा नहीं करना है। जितना आपको उस साइड दे रही है ना उतना ही आप दें, क्योंकि अगर आप किसी भी सूट या किसी भी टॉप को अगर आप पहनते हो तो बराबर रहता है तो अच्छा लगता है। अगर आप घट्टी बढ़ी ईर घाट बीर घाट वाला बना रहे हो तो वो नहीं अच्छा लगेगा। तो इसको तो मैं कपड़े पे खुद कैरी करने वाली हूँ, ये मेरे दिमाग में अचानक से आ गया तो मैंने कहा कि वीडियो भी बना लेते हैं, फिर इसका भी मैं खुद ब्लाउज बना करके पहनूंगी। और I think मैं इसकी आसमानी, हल्की आसमानी कलर या ग्रे कलर की ब्लाउज बनाऊंगी, बहुत ही प्यारी लगेगी वाइट साड़ी के साथ। तो बहुत ही, ये देखिए यहाँ पे भी तीन चुन्नट ही मैं बनाऊंगी, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा बनाने वाली हूँ मैं। तो यहाँ मेरा मो-, मेन मोटिव था कि मुझे गले की डिज़ाइन बनानी है और वो भी यूनिक और खूबसूरत सी। तो फिटिंग वगैरह लगानी तो मैंने हर वीडियो में आपको बताई हुई है। गले की डिज़ाइन हमने इस वीडियो में आपके साथ शेयर की हुई है। कैसा लगा प्लीज़ हमें बताइएगा। और साड़ी के साथ अगर आप सिल करके पहनते हो तो बहुत ही प्यारा लगेगा। बहुत जल्द ही मैं इसके कपड़े की वीडियो बना करके दिखाऊंगी, लेकिन पहले कपड़े तो ला लूँ, मार्केट जाएंगे और बहुत ही कपड़े मार्केट में बहुत अच्छे अच्छे कपड़े आए हों तो उसमें से चूज़ करेंगे, लाएंगे तो फिर हम आपके साथ उसकी भी वीडियो शेयर करेंगे। तो अगर आप इसके नीचे आंचल रखते हो और ये ऊपर से रहता है तो सोचिए क्या लगोगे आप। सो, तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर आप सीखना चाहते हो तो अभी सब्सक्राइब कर ले चैनल, बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो हम सीखेंगे साथ में, मैं भी सीखती रहूँगी और आपको भी सिखाती रहूँगी। ऐसा नहीं है कि मैंने सिलाई सीखा था तो ये सारी चीज़ें मैंने सीखी हुई थी, ऐसा मैं ऐसा मेरे साथ नहीं था, मैं सीखती रहती हूँ, सिखाती रहती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।